नमस्कार, मैं हूं कविता उपाध्याय और हम हैं Bharat Tv के साथ। साथ में NarenderSharma जो कि नन्नू है, रघुवरपुरा वार्ड AamAdmiParty से वार्ड अध्यक्ष हैं। आज किस बात को लेकर के हमारे बीच उतरे हैं, क्योंकि निवासी हैं रघुवरपुरा के, तो आज जो एक एक्सक्लूसिवली ये हमारे साथ जुड़ रहे हैं, कोई खास बात है, इन्हीं से जानेंगे चर्चा क्या है, जनता की क्या परेशानियां हैं। नन्नू जी बताएं, किस विषय पर आज बोलने की इच्छा है?
मेरे दोस्तों, मेरे साथियों, आज आपको एक दुर्भाग्यपूर्ण, जो दुर्भाग्य की बात है हमारी, कि जिसे हमने विधायक और निगम पार्षद चुना सत्ताईस ई का रघुवरपुरा वार्ड, श्याम सुंदर अग्रवाल, जो कि आज मेयर बने हुए हैं। मेरे दोस्तों, आपको एक वीडियो भी शेयर करेंगे, उनकी बातों को आपको बताएंगे कि मैं आप सबसे एक बात कहना चाहता हूं कि बैठे हुए बीजेपी के आला अफसर अधिकारी ये कहां सो गए, कहां चले गए, कहां कुंभकर्ण की नींद सो रहे हैं। देश में आग लग गई, विधानसभा क्षेत्र में आग लग गई। आपको एक वीडियो सुनने को मिलेगी। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं मेरे दोस्तों, पहले करते हैं हम निगम पार्षद की बात। श्याम सुंदर अग्रवाल जो आज हमारी बदकिस्मती से मेयर बन चुके हैं। दोस्तों, जब हमने एक वोट दी थी या इन्हें जिताया था, ये उम्मीदें करके जिता हमारे दुख सुख में खड़े होंगे, हमारे साथ ही खड़े होंगे। जो हमारी ज़मीनें हैं, जो हमारी फैक्ट्रियां या जो हमारे मकान है जिसमें हम रहते हैं, वो हमारी है, हमारे बड़दादा हमारे बाबा की है, या हम घरों से घर बेच के आए हैं, वो हमारी जगह हम बना रहे हैं। आज इस निगम पार्षद ने कभी सीलिंग, कभी सरकार, कभी कुछ, हर तरीके से कभी मकान तोड़वा दिए, कभी कंप्लेंट करा दी किसी की। आज ये चीज़ आपके सामने एक चीज़ उजागर होगी जो कि वीडियो में सुनोगे। आज तक मैं नेता विपक्ष ऐसे शोर मचाता था, यार देखो उन्होंने गलत करा है, अनिल वाजपेयी ने गलत कर दिया, निगम पार्षद ने गलत कर दिया। आज आप रूबरू देखेंगे, सुनेंगे। जो हमारे पास रिकॉर्डिंग आई है, सब में वायरल है, और निगम पार्षद की अजीबो गरीब बात मैं ये आपको दिखाना चाहता हूं। एक अखबार में इन्होंने ये दिया है, ये इनका कहना है पूर्वी Delhi अतिक्रमण पुलिस के द्वारा किए गए, पुलिस जिम्मेदार है। मेरे दोस्तों, इन्होंने कह दिया पुलिस जिम्मेदार है, तो चार साल से आप कहां थे? धृतराष्ट्र बने हुए थे, आंखों पे पट्टी थी। आप इस सिंहासन पे बैठे क्यों? अगर चार साल से, मैं सिर्फ आपकी बात करना चाहता हूं निगम पार्षद जी श्याम सुंदर अग्रवाल, अगर आपके देखते हुए पुलिस ने अगर ऐसा अत्याचार किया, सरकार की संपत्ति, दुनिया की संपत्ति अगर कब्जा करवा दी, कब्जे करवा ली गए, आप कहां थे? अगर आप थे और चार साल में आपने आंख बंद रखे तो उसके गुनाहगार आप हैं। अगर पुलिस को इतने बड़े अधिकार हैं कि अतिक्रमण करवा दे, तो मेरे दोस्तों कल को देश पे कब्जा होगा तो मिलिट्री ने करवा दिया।
आप अपना पीछा नहीं छुड़वा सकते श्रीमान जी, पुलिस का नाम लेके। आपकी मिली भगत से सारे काम होते हैं। आज अनिल वाजपेयी जी आज एक ऑडियो पे शोर मचा रहे हैं। वो ये कह रहे हैं एक जेई को, एक अधिकारी को, एमसीडी के अधिकारी को कि तुमने मेरे लोगों के मकान क्यों तोड़ रहे हो, उन्हें वापस बुलाओ, नहीं मैं तेरी नौकरी को ये ऐसे कर दूंगा, वहां प्रदर्शन करूंगा, मैं धरना दूंगा। और श्याम सुंदर का जो मेरे जो अधिकारी हैं, मैं उनका अपने कर्मचारियों और एमसीडी के अधिकारियों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि ऐसे निकम्मे लोगों के बीच में आप रह रहे हैं। एक विधायक के कहने से एक अधिकारी मकान नहीं छोड़ता। अनिल वाजपेयी जी जो विधानसभा के हमारे एमएलए हैं, वो एक जेई से रिक्वेस्ट करते हैं कि जेई साहब आपने इतने मकानों के ऑर्डर कर दिए जो कि मेरे अपने लोग हैं और काउंसलर के जितने अवैध हैं या उनके बोर्ड लगे हैं उनके नाम से आप उन्हें छोड़ दिया, ये तो गलत है। कहते हैं नहीं जी उन्होंने ऑर्डर कराई है, आपको हम ऑडियो भी सुनवाएंगे उन्हीं की आवाज़ में अफसर की और अनिल वाजपेयी।
राजेश शर्मा जी बात कर रहे हैं क्या?
जी कर रहा हूँ।
अनिल वाजपेयी बोल रहा हूँ, विधायक गांधीनगर में।
सर नमस्कार।
भाई साहब ये एक बात बताइए, ये दुनिया भर के मकान बन रहे हैं गांधीनगर में, उन सबका तो कोई मकान आपका जेई तोड़ने जाता नहीं है।
जी।
एक गरीब आदमी का मकान बन रहा है, उसका मकान तोड़ने के लिए पहुंच गया वो अजय वहां पर। मैं एक एक मकान की आरटीआई लगाकर आपको कोर्ट ले जाऊंगा, ध्यान रखिएगा।
सर
अगर आज उसका मकान टूट गया ना, मेयर कहे या मेयर का बाप कहे, साला कोई भी कहे, तो आप देख लीजिएगा, मैं इतनी आरटीआई लगा दूंगा आपकी कि आपकी जान गले में पड़ जाएगी।
सर इसमें क्या है ना, ये सर मेरी मेरी बात तो सुनिए सर।
मतलब दुनिया भर के जो पैसे दे रहे हैं उनके तो मकान पे आज तो कोई नहीं गया तोड़ने के लिए।
सर मेरी बात तो सुनिए। सर मेरी बात तो सुनिए।
हाँ बताइए।
सर इसमें ना मेयर साहब जो हैं उन्होंने एसटीएफ में कंप्लेंट लगाई हुई है और
अरे मेयर साला, मेयर अगर गवर्नर मेयर कह देगा पूरा इलाका तोड़ दो, मेयर का बोर्ड जिस मकान पे लगा है मैं उसकी फोटोकॉपी करके भेज रहा हूँ, कल उसका मकान टूटना चाहिए भाई साहब।
जी।
नहीं ये समझ लीजिएगा, मैं आपके यहाँ आके बैठ जाऊंगा, मैं दरी बिछा के। राजेश जी ये ऐसा नहीं चलेगा ये कि मेयर साला कहते पूरा इलाका तोड़ दो।
सर मे, मेरी जान
आप बुलवाइए उनको अभी जाके, अभी फोन करके उनको।
सर सर बारह तेरह प्रॉपर्टी मेंशन कर रखी है उन्होंने।
अरे भाई साहब वो छोड़िए उनको, मेयर ने, मेयर का जिसमें बोर्ड लगा है मैं लिख के दे रहा हूँ, वो प्रॉपर्टी आप तोड़ेंगे नहीं तोड़ेंगे ये बताइए पहले आप।
जी। हाँ तोड़ देंगे सर।
कहाँ तोड़ रहे हैं आप? आपको लिख के दिया हुआ है, आज तक आपने तोड़ने नहीं किया वहां पे जिसमें मेयर का बोर्ड लगा हुआ है।
इसको वापिस बुलाइए नहीं भाई साहब, बहुत महंगा पड़ जाएगा शर्मा जी, आपने बता रहा हूँ आपको मैं।
मैं कहना चाहता हूं मेरे दोस्तों, अनिल वाजपेयी जी अगर वो अपना काम करना चाहते हैं, किसी की जगह बचाना चाहते हैं, तो दोस्तों इसमें बुराई क्या है? एक निगम पार्षद जिद्दी है कि मैं तो तोड़ूंगा। अगर हम एक सड़क बनवाना चाहते हैं और निगम पार्षद को पता चल जाए कि एमएलए ये बनवा रहा तो उसे रुकवा देता है।
सर वो अपने को कहेंगे ना कि मैं ईमानदार हूँ, मैं जो गलत है उसका विरोध कर रहा हूँ, मैं सही बात का तो गल, गलत ठहरा नहीं रहा हूँ।
आप किसके लिए कहना चाहते हैं?
श्याम सुंदर अग्रवाल अगर ये कहते हैं कि वो जो तेरह घर हैं, जिनकी तेरह या चौदह घर हैं, वो अवैध हैं इसलिए टूट रहे हैं, तो क्या कहेंगे आप इस पर?
मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं, श्याम सुंदर अग्रवाल जी, इस धरती पे पैदा होना ही अवैध है। इस विधानसभा में जन्म लेना और अपना व्यापार करना, इस देश में रहना ही अवैध है। कभी HinduMuslims, कभी नोटबंदी, कभी कोरोना काल, कभी आफत, कभी सीलिंग, कभी कुछ, एक चीज तो सही हो। सारे जितने अनिल वाजपेयी जी बताएंगे वो ही अवैध हैं। मैं नवीन चौधरी, दीपू जी और केजरीवाल जी के आश्वासन से आपको एक बात कह देना चाहता हूं, मकान चाहे अनिल वाजपेयी तोड़वाना चाहे, चाहे बचवाना चाहे, चाहे निगम पार्षद तोड़वाना चाहे, बचाना चाहे, मेरे दोस्तों अगर ये लोग अच्छा करेंगे तो हम आपके साथ खड़े हैं, इनके साथ खड़े हैं। अगर इन्होंने जरा सी भी एक ईंट हिलाई इनकी दुश्मनी में या इनकी लागबाजी में, एमपी एमएलए को नहीं पहचानता, कौंसलर एमएलए को नहीं जानता। एक एमएलए का दुर्भाग्य देखो गांधीनगर विधानसभा में मेरे दोस्तों, एक विधायक अनिल वाजपेयी बीजेपी का आपको एक कार लेके चलता है कि मेरी चलती फिरती कार है, क्यों इनका कोई भी खोलने नहीं देता कार्यालय, विवाद कर देते हैं। उस जिस मकान में बनाते हैं, जिसका जिस मकान में ये कार्यालय बनाते हैं, उस मकान मालिक को भी धमकी दी जाती है कि इसका कार्यालय हटाओ। वो यहाँ से राजगढ़ से हटाते हैं, आजाद नगर एक बंद गली में चले जाते हैं। एक आदमी काम करना चाहता है या नहीं चाहता है, वो दिखाना तो चाहता है कि मैं बचाना चाहता हूँ। मैं आपको शुरू से एक बात कहना चाह रहा हूँ और कहता आया हूँ कि मेरे दोस्तों, निगम पार्षद खुद कंप्लेंट करवाते हैं, अपने लोगों से करवाते हैं, फिर बचने की बात करते हैं। ये चौदह मकान अनिल वाजपेयी के नहीं हैं, किसी जनता के हैं, तुम्हारे मेरे हैं। हम जब ये घर खरीदते हैं, फैक्ट्री चलाते हैं, लोन लाते हैं या अपने घर वालों से लड़के अपना हिस्सा लेते हैं, जब एक पच्चीस गज का पचास गज का मकान खरीदते हैं, परिवार में विवाद हो जाते हैं, परिवार अलग हो जाते हैं, फिर लाते हैं, फिर कहीं से सोना चांदी बेच के ये बनाना शुरू करते हैं। फिर ये हमारे जो धर्म पिता हैं, जो राजा हैं, निगम पार्षद एमएलए ये आपस में लड़ बैठते हैं। मेरे दोस्तों, अगर ऐसा राजा होता है, ऐसी प्रजा धुतकारना चाहिए उन्हें कि है ना तो हमें ऐसा राजा चाहिए, ना एमएलए, ना काउंसलर चाहिए, ना ऐसी बीजेपी सरकार चाहिए जो कि आला कमान में बैठे हुए देख रहे कि निगम पार्षद ने कितना नुकसान करा है, जनता का बैरिकेटिंग लगा दी, दुकानें तोड़वा दी, विकलांगों की दुकानें तोड़वा दी, पार्किंगें बनवा दी, सब जायज है। ये भी पुलिस ने करा था।
आप सब जानते मेरे दोस्तों, इन्हें बकशना मत। हमारी एक वोट, एक गलती, एक भावनाओं में बह के कि हम हिंदू या मुसलमान या फलानी पार्टी, हम पाँच साल के लिए बंधवा हो जाते हैं, हम इनका कुछ नहीं कर पा रहे। मैं सिर्फ आपसे हाथ जोड़ के विनती करना चाहता हूँ, जो हम बात सुनाएंगे, मेरे कर्मचारी एमसीडी के जो हैं, जो एमसीडी के सब विभाग के लोग हैं, मैं उनसे इतना कहना चाहता हूँ, धन्य हैं आप कि ऐसे शब्द नहीं है, मैं कुछ कहना नहीं चाहता कि ऐसे नेताओं के बीच में आप अपना जीवन बिता रहे हैं, अपने बच्चों का पालन कर रहे हैं और इनके सुन रहे हैं। आप अपना मनोबल मत गिराना, घबराना मत, घबरा के कोई गलत कदम मत उठाना।
नरेंद्र जी, आपने बात उठाई है क्योंकि एक्सक्लूसिवली पहली बार ये हम सबके बीच में बात निकल के आई है जिसमें कि श्याम सुंदर जी पर ये क्वेश्चन मार्क उठ-, उठा रहे हैं। सर, आरोप तक की बात ठीक है, लेकिन आपने जैसे कि बात कही, भाजपा का ही विधायक और भाजपा का ही निगम पार्षद यानी कि मेयर अब हम उन्हें कह सकते हैं रघुवरपुरा के, आप यहाँ के वार्ड अध्यक्ष हैं लेकिन पहले स्थानीय निवासी हैं।
बिल्कुल
आपको क्या लगता है दोनों ही भाजपा से हैं और आपस में क्यों नहीं सामंजस्य बन पा रहा है?
मैडम, मैं आपको इतना कहना चाहता हूं, अपनी जनता को इतना कहना चाहता हूं, अपने देश के लिए इतना कहना चाहता हूं, एक शब्द कहना चाहता हूं, देश के प्रधानमंत्री बीजेपी के हैं, एमपी हमारे बीजेपी के, एमएलए हमारे बीजेपी के, तीनों काउंसलर हमारे बीजेपी के। जब ये बड़ी सरकार ऊपर बैठे हुए एमपी या इनसे ऊपर के जो लॉबी है वो सब देख रहे हैं कि ये क्या गलत हो रहा है। जब इतना गलत हो रहा है, जनता के साथ गलत हो रहा है, नेता आपस में लड़े मरे, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता है, ना इनको फर्क पड़ेगा, क्यों ये राजा हैं, अपने अपने घर चलाएंगे। जो बर्बाद जनता होगी, जिसके मकान टूटेंगे, जिनके सीलिंग, क्या इनके हाईकमान को नहीं पता कि क्षेत्र में क्या हो रहा है? क्या इन्हें खबर नहीं आती? उन्हें एक्शन नहीं लेना चाहिए? सब मुंह बंद करके बैठे हैं, या तो किस वजह से बैठे हैं ये तो वो जानते हैं या ईश्वर जानते
सर, आज आपने आवाज उठाई है, कितना साथ देंगे उन लोगों का जो चौदह घर जिनकी आप बात कर रहे हैं?
हैं। मैं NarenderSharma, वार्ड अध्यक्ष रघुवरपुरा का, नवीन चौधरी दीपू जी और केजरीवाल जी और मेरे साथी, हम उन परिवारों के साथ थे, हैं और रहेंगे। हमने सीलिंग भी नहीं होने दी थी, पीछे साथ खड़े थे। जेल जाएंगे तो हम जाएंगे, परेशानी हो कोई होगी तो हम पे होगी। मैं और मेरा बेटा अनुज, हम परिवार, हम साथी सब उनके साथ हैं। हम भी देखेंगे, या तो बीजेपी के विधायक कराना चाहे। मुझे सबसे बड़ी दुखद एक चीज की बात है दोस्तों, सब बात छोड़ दो, एक काउंसलर, एक छोटा सा काउंसलर पूरी रघुवरपुरा में आग लगाना चाहता है।
जी।
एक एमएलए, उससे भी बड़ा दुर्भाग्य मेरा, मेरी जनता का, वो कहता है कि अगर जेई साहब <coughs> अगर आपने ये बिल्डिंगें तोड़ी या वापस नहीं बुलाया, तोड़ने जो गए हुए, मैं धरने पे बैठ जाऊंगा। हे राजा, हे अनिल वाजपेयी जी, आप एमएलए हैं, सरपरस्त हैं, इनसे ऊपर हैं, इनसे बड़े हैं।
जी।
मेरे दोस्त, मेरे बड़े भाई, एक भी ईंट नहीं हिलनी चाहिए किसी गरीब की। आपकी लड़ाई हो सकती है वर्चस्व की, आप प्रधानमंत्री बने, एमएलए बने, काउंसलर, सब कुछ बन जाए, राष्ट्रपति बन जाए, लेकिन ये जनता निर्दोष है। आपकी लड़ाई में, आपकी परेशानी में ये जनता नहीं पिसनी चाहिए। और रही पुलिस की बात, मेरे दोस्तों, आज पांच पुलिस वालों को निगम पार्षद जी आरोपी करके ये भेज देते हैं, राम राम भाई, ये भेज देते हैं ये कह के कि इन्होंने हमारे डंपर हटा दिए या इन्होंने गाड़ी बंद कर दी कर दी। जब मैं अपने Delhi पुलिस के डीसीपी साहब और बड़े अधिकारियों को, एसएचओ साहब को एक बात कहना चाहता हूँ, एक निगम पार्षद कोई कंप्लेंट करता है या मेयर कंप्लेंट करता है और वो ये कहता है कि इन्होंने गलत करा और ये गाड़ियां ऐसे उठाई और उठा के ले गए, थाने में बंद कर दी, मेरी एमसीडी की दी। आज आप देखो, वो कंप्लेंट जो एक काउंसलर ने की है श्याम सुंदर अग्रवाल ने गांधीनगर थाने के सिपाहियों के खिलाफ, अफसरों के खिलाफ, उस पर कार्रवाई बहुत सोच समझ के करना मेरे दोस्तों। आज तो पूरी Delhi के लिए इन्होंने ये कह दिया है कि पूरी Delhi पुलिस के अधीन है, पुलिस ही एमसीडी चला रही है, पुलिस ही सारे काम कर रही है, पुलिस ही कर सकती है, पुलिस ही अपराधी है, सब कुछ ठीक रहा, उनके सिर फोड़ दिया मेरे दोस्तों। मैं पुलिस के अधिकारियों से हाथ जोड़ के बार बार कितना कहना चाहता हूं, आपके पास इंसाफ है। वो पांच सिपाही की बात नहीं है, आपकी भी बात है, इंसाफ की बात है। अगर वो पांच सिपाही अपराधी हो गए या Delhi पुलिस ने अतिक्रमण कराया और पुलिस अपराधी हो गई, तो मेरे दोस्तों किसी पे भी कोई भी व्यक्ति, कोई भी पुलिस के पास नहीं जाएगा, क्योंकि जब आप अपनी जान नहीं बचा सकते, अपने को साबित नहीं कर सकते, वो अफसर नहीं उनकी जान बचा सकते, तो कोई भी नहीं आएगा सामने मेरे दोस्तों।
बिल्कुल, आपको जो ऑडियो है वो सुनने को मिलेगा और फैसला आप लेंगे, जो कि NarenderSharma ने जो सवाल उठाए हैं श्याम सुंदर अग्रवाल या भाजपा के किसी भी जनप्रतिनिधि पर, आपको फैसला करना है। कमेंट जरूर करेंगे, अपनी राय साझा करेंगे। और हाँ, ये चौदह घरों की जो लड़ाई ये लड़ने जा रहे हैं, आप भी अगर उनके साथ हैं तो साथ खड़े होंगे। और हाँ, Bharat Tv से आप लगातार रूबरू हो सकते हैं इस तरह की अलग-अलग खबरों को लेकर के। और कोरोना में बच के रहें, मास्क लगाएं।